हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे class 12th की history और history का सैंपल क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे। सैंपल क्वेश्चन पेपर को समझेंगे कि किस आधार पे, किस पैटर्न पे आपका 2024 का बोर्ड एग्जाम आएगा। यानी कि जो आपको मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ ना, सेम ऐसा ही आपको 2024 का पेपर आने वाला है, ठीक है। ये CBSE के द्वारा दिया हुआ आपका सैंपल क्वेश्चन पेपर है, जो कि मैं आपको यहाँ पे इसका सॉल्यूशन कराने वाला हूँ। और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, यहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ डाल दी जाएगी, तो आप यहाँ से पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। मेरा नाम satender pratap है और आपको कुछ डाउट हो, कुछ पूछना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। eklavya study point ये मेरा यूज़र नेम है। ये देखिए, ये कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि पेपर के बारे में आपके सामने सबसे पहले इंस्ट्रक्शन लिखी होती है, इसको आपको ध्यान से देखना होता है, इसके आधार पे ही आपको पेपर करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको समझाया हुआ है कि पेपर जो है वो 5 सेक्शन में होगा, A B C D E, इस तरीके से टोटल 34 क्वेश्चन आपको मिलेंगे और आपके लिए सारे क्वेश्चन करना कंपलसरी है, ठीक है। सेक्शन ए में, बी में, सी में, डी में कैसे पेपर बटा हुआ है ये आपको यहाँ पे बताया हुआ है। मैं थोड़ा सा और आसान करके आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे देखिए, आपका पेपर जो है वो 5 सेक्शन में बटा होगा, section A, section B, C, D और ई। टोटल कितने क्वेश्चन है? 34 क्वेश्चन है, ठीक है। सेक्शन ए की बात करें तो ये आएगा टोटल 21 मार्क्स का और इसमें आपके एमसीक्यू क्वेश्चन होने वाले हैं 1 मार्क्स वाले, 21 क्वेश्चन होंगे तो 21 मार्क्स आपके यहाँ से बन जाएंगे अगर आप सारे सही कर देते हो, ठीक है। अब बात करेंगे सेक्शन बी की, तो सेक्शन बी जो है आपका ये 18 नंबर का आने वाला है। इसमें आपके क्वेश्चन नंबर देखिए, सेक्शन ए में आपके क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 21 तक आ रहे थे, सेक्शन बी में आपका क्वेश्चन नंबर 22 से लेकर 27 तक आएंगे और आप इसको शॉर्ट आंसर कह सकते हो, ठीक है। शॉर्ट आंसर टाइप के आपको आंसर 60 से 80 वर्ड के आसपास ही लिखना है, ज़्यादा बड़ा आंसर आपको यहाँ पे नहीं लिखना, ठीक है। टोटल 18 नंबर का आपका ये पूरा सेक्शन होने वाला है, 3 नंबर वाले आपके इसमें क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद सेक्शन सी आएगा आपका, ये टोटल आपका 24 मार्क्स का होगा। इसमें क्वेश्चन नंबर 28 से लेकर 30 तक आएंगे और ये लॉन्ग आंसर है, जो कि आपको 8 नंबर वाले आपके क्वेश्चन होते हैं लॉन्ग आंसर, आपको 300 से लेकर 350 शब्द इसमें लिखने होते हैं, ठीक है। और आपका सेक्शन डी जो है इसमें क्वेश्चन नंबर 31 से लेकर 33 तक आएंगे। इसमें आपके देखो सोर्स बेस्ड क्वेश्चन है, आपकी बुक 1, बुक 2 और बुक 3 तीनों बुक में से एक एक सोर्स आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। एक आपको सोर्स जो आपके एनसीईआरटी में दिए होते हैं ये आपको यहाँ इस तरीके से दे देंगे और हर सोर्स में से आपसे तीन तीन क्वेश्चन पूछ लेंगे, जो कि आपके टोटल 4 नंबर के होंगे, यानी एक नंबर का एक क्वेश्चन, एक नंबर का एक क्वेश्चन और 2 नंबर का एक क्वेश्चन है। तो इस तरीके से आपका एक सोर्स 4 नंबर का, दूसरा सोर्स 4 नंबर का, तीसरा सोर्स 4 नंबर का, इस, इस तरीके से टोटल आपका ये 12 नंबर का सेक्शन हो जाता है, सेक्शन डी, ठीक है। सेक्शन ई जो है इसमें 34।
क्वेश्चन नंबर जो चौंतीस है, यानी लास्ट वाला जो क्वेश्चन है ये आएगा, ये मैप वाला क्वेश्चन है। इसमें आपसे एक मैप दे दिया जाएगा और उससे कुछ क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे जो कि फाइव मार्क्स के आपके यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो इस तरीके से पांच सेक्शन में आपका जो पूरा पेपर है वो डिवाइड होगा। अब एक बार यहाँ पे और देख लीजिए, सेक्शन ए जो है इक्कीस नंबर का है, सेक्शन बी जो है अठारह नंबर का है, सेक्शन सी जो है चौबीस नंबर का है, सेक्शन डी जो है बारह नंबर का, सेक्शन ई जो है पाँच नंबर का। आप इसको टोटल करके देख लेना, यहाँ पे आपके अस्सी नंबर आने चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे देखिए सेक्शन ए जो है एमसीक्यू है, इसके बाद शॉर्ट आंसर है, फिर लॉन्ग आंसर है, फिर सोर्स है और फिर मैप है। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। आप आगे देखते हैं। और हाँ, चैप्टर की वीडियो हमने पहले से बना रखी है, ऑलरेडी आपकी वीडियो अपलोडेड है, हर चैप्टर आपको कराया हुआ है जो आपके सिलेबस में है, और वीडियो जो है वो मिलियंस में जा रखी है, कुछ दो दो मिलियन, एक एक मिलियन व्यू है, किसी किसी वीडियो में लाखों में व्यूज़ हैं, बहुत ज़्यादा मतलब देखी गई है वीडियो और बहुत ज़्यादा पसंद की गई है। आप यहाँ से देखोगे ना, एक चैप्टर के चार चार पार्ट, बहुत बड़े बड़े चैप्टर हैं, बहुत डिटेल में आपको समझाया हुआ है, आपकी तैयारी अच्छे से हो जाएगी। सपोर्टिंग मटेरियल का सॉल्यूशन करा रखा है, मैप आपको पहले से करा रखे हैं, ठीक है, सब कुछ आपको करा रखा है। तो इस ये सैंपल पेपर होने के बाद आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा देंगे। यहाँ पे चैप्टर की थ्योरी आप आराम से देख लोगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या जो सोर्स वाले क्वेश्चन है वो सब आपको डिटेल में फिर से करा दिया जाएगा। तो जब तक आप क्या करें, इन चैप्टर की वीडियो को जरूर देख लें। अब बात करते हैं सेक्शन ए को स्टार्ट करते हैं, जो कि हमारे इक्कीस क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सी खिलाफत आंदोलन की मुख्य मांग थी। ऑप्शन है भारत के लिए अधिराज्य की स्थिति बिल्कुल भी नहीं था, भारत को स्वराज ये भी नहीं थी इसमें बात, इस्लाम की रूढ़िवादी जो संस्कृति है उसका पुनरुत्थान ये भी नहीं था, बल्कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तुर्की की खलीफा को, को बहाली को लेकर मतलब इनका ये आंदोलन था, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहले क्वेश्चन का सी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, निम्नलिखित में से किस मुद्दे ने अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह के प्रसार में योगदान नहीं दिया? कौन सा मुद्दा था जिसने योगदान नहीं दिया? अब क्वेश्चन को ध्यान से देखो, देखो कारतूस, अगर आप चैप्टर पढ़ोगे तो आपको कारतूस वाला मुद्दा दिखेगा, यानी कि ये सही है। भारतीयों को ईसाई धर्म में परिवर्तित करना ये भी सही है, ये भी हो रहा था। आटे में अफवाह फैल रखी थी कि आटे में हड्डी का चूरा मिला हुआ है, ये भी सही है, यानी कि ये जो लास्ट है रियासत वाला ये नहीं था। तो आपका ऑप्शन क्या था, क्या हो जाएगा आंसर, डी हो जाएगा। हमको यही तो पहचानना था कि कौन सा नहीं है, तो डी नहीं है। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से सातवाहन वंश का सबसे जो फेमस, सबसे जो प्रसिद्ध शासक है वो कौन सा है? ठीक है, तो देखिए इसमें जो गौतमी पुत्र ये वाला है ना सी, ये आपका हो जाएगा, ठीक है। और ये पेपर अभी तो आप इसे समझ लीजिए, एक बार आपको पैटर्न समझना है, इसके बाद जब आपको चैप्टर वाइज एमसीक्यू कराऊंगा तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगी सारी चीज़ें। चैप्टर की वीडियो जरूर देख लेना, ठीक है। एक ये इमेज आएगी आपके सामने, हो सकता है आपको ना दिखाई दे रही हो, तो आप ये देख लो, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में इमेज आ रखी है, मैं आपको थोड़ा क्लीन करके दिखाता हूँ। यहाँ देखिए, ये आपको समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पे पूछा हुआ है कि नीचे जो आपको विकल्प ये जो चित्र दे रखा है, इस चित्र को ध्यान से देखना है, उसके बाद जो विकल्प ऑप्शन है आपके सामने उसमें से पहचानना है। तो ये चित्र जो है वो किससे संबंधित है, तो ये ये है महाभारत से, ठीक है। पश्चिम बंगाल का एक दृश्य दर्शाने वाला टेराकोटा आकृति है जो कि महाभारत से रिलेटेड है, यानी कि ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका fill in the blanks type का क्वेश्चन दे रखा है, ध्यान से देखिए इसे। यह दर्शाने के लिए कि उसने उस स्थान का दौरा किया था, अशोक ने डैश पर एक स्तंभ बनवाया। किस पर स्तंभ बनवाया? ऑप्शन है आपका सारनाथ, सांची, बोध गया या लुम्बिनी। क्वेश्चन नंबर फाइव ध्यान से देख लो, तो इसका लुम्बिनी आंसर हो जाएगा, ठीक है, लुम्बिनी। और क्वेश्चन नंबर छः जो है, इसमें आपसे कुछ क्वेश्चन, कुछ ऑप्शन दे रखे हैं और इसके बाद यहाँ पे ये ऑप्शन इस तरीके से आपके सामने दे रखे हैं, एक केवल एक या एक और दो या दो और तीन या तीन और चार, इस तरीके से, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पहले क्वेश्चन को पढ़ना है और इसके आंसर को समझना है। तो हड़प्पा संस्कृति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प चुनें, कौन सा इसमें से सही है। तो सबसे पहले यह है कि सबसे अनूठी विशेषता शहरी केंद्रों का विकास था, बिल्कुल सही है। दूसरा क्या है, बस्तियां जो थी वो दो भाग में विभाजित थी, यानी कि दुर्ग और निचला शहर, बिल्कुल सही है। फिर जल निकासी की व्यवस्था सामान्य और अनियोजित थी, गलत है। देखिए अनियोजित, अनप्लान्ड बिल्कुल भी नहीं, बल्कि सुनियोजित थी, अच्छे तरीके से प्लानिंग करके बनाई गई थी, तो यानी तीसरा गलत हो जाएगा। सड़कें ग्रिड पैटर्न के अनुसार नहीं बनाई गई, बिल्कुल गलत है। सड़कें जो थी वो ग्रिड पैटर्न पे ही थी, यहाँ पे नहीं बना रख, यानी नहीं दे दिया, तो ये आपका गलत हो गया। तो यानी कि तीसरा और चौथा तो आपका बिल्कुल गलत है, ठीक है। अब आपसे पूछा हुआ है कि कौन सा सही है, तो आपका पहला और दूसरा सही है। तो ऑप्शन को ध्यान से देखो, ओनली वन इज करेक्ट गलत, वन एंड टू करेक्ट ये सही है, यानी बी ऑप्शन हो जाएगा आपका, ठीक है। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, इसमें कथन और कारण वाला दे रखा है। तो कथन और कारण इसको आपको ध्यान से देखना है। मैंने आपको कथन और कारण के क्वेश्चन कैसे करते हैं इसकी वीडियो मैं मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, मैं आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को ध्यान से देख लेना ताकि आपका कभी भी कोई भी कथन और कारण वाला क्वेश्चन गलत होएगा ही नहीं अगर आप उस तरीके से करोगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को समझते हैं। कथन आपके सामने कहते हैं कि अशोक ने अपने संदेश अपनी प्रजा और अपने अधिकारियों के लिए पत्थर की सतह पर खुदवाए, क्या ये सही है? अगर आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि ये स्टेटमेंट जो है ये बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं, वह ये प्रचार करना चाहता था कि सभी धर, सभी को किस धर्म का पालन करना है। देखिए ये गलत है, ठीक है, ये मेरे को यहाँ से पढ़ते ही पता लग गया। तो आप भी अगर चैप्टर को पढ़ के इसको देख रहे हैं तो आपको तुरंत पता लग जाएगा कि इसमें क्या गलत है। तो अब हमारा ऑप्शन आपको ध्यान से देखना है, ए और आर दोनों सत्य हैं, गलत, ठीक है, ए सत्य है पर आर सत्य नहीं है, तो पहला गलत हो जाएगा। ए और आर दोनों सत्य हैं, गलत। ए सत्य है परंतु आर असत्य है, ये ठीक है, यानी कि आपका ए तो ठीक है पर आर जो है ये गलत है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा इसका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात का आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पे। क्वेश्चन नंबर आठ है, कह रहे हैं कि दी गई जानकारी की मदद से हड़प्पा सभ्यता से संबंधित शिल्प केंद्रों की आपको पहचान करनी है। तट के निकट, यानी कि तट के निकट है। दूसरा क्या है, वे शंख की वस्तुओं के लिए माहिर है या फिर फेमस है। तो देखिए जो नागेश्वर और बालाकोट आपका ये आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का, क्योंकि ये क्वेश्चन ना आपका मैप में भी आया हुआ है। देखिए यहाँ तो आपको ये एमसीक्यू में पूछ लिया, बट ये मैप में भी कई बार आता है, ये बहुत ज़्यादा मतलब आने वाला क्वेश्चन है मैप के अंदर। तो आपको याद रखना है कि नागेश्वर और बालाकोट जो है वो तट पे भी हैं और यहाँ पे शंख और वस्तुओं से रिलेटेड चीज़ें भी बनती थी, ठीक है।
और, और क्वेश्चन नंबर आठ के बाद क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं। किताब उल हिंद जो है वो किसने लिखी है, किसके द्वारा लिखी गई है? क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, तो अल बरूनी जो था इसने लिखी थी, तो ऑप्शन देखिए बी जो है अल बरूनी, ये आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ देखिए, निम्नलिखित कथनों में से मगध साम्राज्य के संदर्भ में सही विकल्प आपको चुनना है। प्रारंभ में पाटलिपुत्र मगध की राजधानी थी, गलत है। चंद्रगुप्त मग, मगध के शुरुआती शासकों में से एक थे जिन्होंने छः छठी ईसा पूर्व में शासन किया। फिर अशोक मौर्य वंश का संस्थापक था, गलत है। ये आपका सी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। देखिए छठी और चौथी जो शताब्दी ईसा पूर्व था, इसके बीच में मगध जो था ये काफ़ी शक्तिशाली हो गया था, ताकतवर हो गया था, ठीक है। तो ये आपका सी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर टेंथ का बिल्कुल ठीक है। और क्वेश्चन नंबर ग्यारह को देखते हैं, कह रहे हैं कि निम्नलिखित कथनों को ध्यान से पढ़ें और उसके स्थान की पहचान करें जहां दिए गए विकल्पों में से ये दरगाह थी। देखिए अगर आप इंग्लिश में समझना चाहते हैं तो आप इंग्लिश में भी ऊपर क्वेश्चन मैंने दिया हुआ है, इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। हिंदी में, इंग्लिश में तो ऑलरेडी अवेलेबल है, लेकिन हिंदी में नहीं है, इसलिए मैंने आपके लिए ट्रांसलेट करा है इसको। तो ध्यान से देखिए, आपको वो दरगाह पहचाननी है, वो दरगाह कहाँ पर है जो जिसमें ये शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, ये तो क्लियर कर दिया कि भाई शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, ये कहाँ पे आपको ये पूछा हुआ है। दूसरा पूछा है कि अकबर ने इस स्थान पर कई बार दौरा किया, यानी आपको यहाँ पे हिंट दे दी है, इससे आप ये पहचान जाओगे कि किसकी दरगाह की बात चल रही है। अब आपको यहाँ पे ऑप्शन दे दिए दिल्ली, मेहरौली, अजमेर, फतेहपुर सीकरी, तब आपका आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इलेवंथ का सी ऑप्शन, ठीक है, अजमेर। क्वेश्चन नंबर बारह है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश अठारह सौ इकसठ में अमेरिकी गृह युद्ध की समाप्ति के बाद कपास का स्रोत था? तो भारत है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह, भारत। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, इसमें आपको मिलान करना है, ठीक है। तो ध्यान से एक बार आप देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, तो जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था ये क्या था, ये बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया था, यानी ए थ्री हो जाएगा आपको। मैं यहाँ पे आंसर लिख देता हूँ, ए का थ्री से मैच कर दिया, ठीक है। अब बात करते हैं बी की। ये जो क्वीनलैंड था ये शांतिकरण वाली नीति में आ जाएगा, यानी कि बी का आप फोर से मैच करोगे, ठीक है। सी को देखते हैं, फ्रांसिस बुकानन जो था ये क्या था, ये पर्यवेक्षक था, यानी कि सी वन हो जाएगा, ठीक है। अब जो डी बच गया है उससे जोड़ देंगे, यानी कि डेविड रिकार्डो जो है ये एक, एक राजनीतिज्ञ भी था और एक अर्थशास्त्री भी था, तो डी टू हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से इसका आंसर मैच करना है, यानी कि आपका three four one two, option में देखो थ्री फोर वन टू, यानी कि सी ऑप्शन जो है आपका ये सही हो जाएगा, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के झंडे के नेतृत्व बिहार में किया, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आपसे ये बिहार में किसने अठारह सौ सत्तावन के खिलाफ जो विद्रोह था वहाँ पे नेतृत्व किसने किया था बिहार से, तो ये कुंवर सिंह थे, ठीक है। यानी कि क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर हो जाएगा कुंवर सिंह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि डैश मूल्यांकित राशि थी और डैश थी मुगल राजाओं द्वारा भू राजस्व के रूप में एकत्र की जाने वाली राशि, इसमें से चुनना है। तो देखिए जमा और हासिल होती थी। अगर आप चैप्टर पढ़ोगे ना तो आपको पता लग जाएगा कि जमा और हासिल, ये दो आपको पढ़ने को मिलेगा। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पे कि निम्नलिखित में से किसने पंद्रहवीं सदी में विजयनगर साम्राज्य में यात्रा की थी और वहाँ पे किलेबंदी देखी जिससे वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह, तो अब्दुल रज्जाक था जो कि यहाँ पे आया था। इसने जब यहाँ पे किलेबंदी देखी तो उसे हैरान हो गया। इसने किलेबंदी के बारे में विस्तार से लिखा भी है, ठीक है। आप चैप्टर पढ़ोगे तो आपको वहाँ पे बॉक्स के अंदर मिल जाएगा कि इसने कितने डिटेल में बताया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, अबुल फजल किस मुगल सम्राट का दरबारी इतिहासकार था, ठीक है। ऑप्शन देख लीजिए एक बार, तो आपका ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा सत्रह का बी, अकबर के में था, ठीक है। इसने आईने अकबरी वगैरह लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पे आ जाओ। विजयनगर साम्राज्य में दशहरा जो था वो डैश में बड़ी प्रतिष्ठा और शक्ति के साथ आयोजित किया जाता था। तो महानवमी डिब्बा यहाँ पे किया जाता था, इसको मनाया जाता था। महानवमी डिब्बा क्या था? ये एक बहुत बड़ा मंच था, यानी एक बड़ी सी स्टेज थी, यहाँ पे ये होता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे आ जाओ। संविधान में अल्पसंख्यक अधिकारों को परिभाषित करने का कार्य क्यों किया गया, ठीक है। तो ऑप्शन एक बार देखते हैं ध्यान से। अधिकारों को लेकर विभिन्न समूहों की अलग अलग मांगे थी, बिल्कुल ठीक है। अंग्रेज इसे संवैधानिक ढांचे में शामिल नहीं करना चाहते थे, ये गलत हो जाएगा। गांधी जी ने कुछ वर्गों के लिए विशेष अधिकारों का विचार किया था, गलत हो जाएगा। और रियासतों में लोगों के अधिकार अस्पष्ट थे, ये भी गलत हो जाएगा। तो यानी क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आपका आंसर होना चाहिए ए, क्योंकि क्या था देखिए, जो अलग अलग समूह थे ना, अलग अलग ग्रुप थे, उनकी अलग अलग मांगे थी, तो ये बिल्कुल सही है ए। क्वेश्चन नंबर बी से आपका नीचे दी गई जानकारी से उस व्यक्ति का नाम पहचाने। इसका जन्म जो है वो टेंजियर में हुआ था, सम्मानित परिवार में हुआ था, शिक्षित परिवार में हुआ था। इसने पुस्तक से ज़्यादा यात्रा के द्वारा जो अनुभव मिलता है उसको ज्ञान का अच्छा स्रोत माना है। उन्होंने मध्य पूर्व और कुछ व्यापारिक बंदरगाह जो थे वहाँ उसकी यात्रा करी थी, अफ्रीका तट वगैरह में भी गया था ये, और इसने रिहिला नामक बुक भी लिखी थी। तो इतनी सारी हिंट आपको दे दी, अगर आपको पता लग गया होगा तो एक बार यहाँ पे देखिए, ये ऑप्शन मैंने यहाँ पे रखे हुए। ऑप्शन है इब्न बतूता, ठीक है, फ्रांसवा बर्नियर, अल बरूनी और ये डोमिंगो पेस, आपके सामने ये ऑप्शन है। तो आंसर अपना हो जाएगा यहाँ पे इब्न बतूता, यानी कि ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आपका सेक्शन ए का, ठीक है, सेक्शन ए का लास्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित आंदोलन में से कौन सा आंदोलन है जिसे गांधी जी ने किसानों के लिए कर माफ़ी, यानी जो टैक्स की माफ़ी थी, टैक्स माफ़ कराने के लिए मांग की गई थी इसमें। तो ध्यान से देखिए, रोलेट सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह या सॉल्ट सत्याग्रह, यानी कि जो नमक आंदोलन था। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा खेड़ा, ठीक है, सी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा।
तो देखिए अब आपने ध्यान से अगर ऑब्जर्व कराओ, समझाओ, तो आपके कैसे क्वेश्चन आ रखे हैं सेक्शन ए में। एमसीक्यू सिंपल क्वेश्चन जो है उसकी संख्या 15 है, यानी 15 क्वेश्चन जो है वो सिंपल बिल्कुल पूछे हुए हैं। फिल इन द ब्लैंक्स वाले क्वेश्चन भी आपसे पूछे हुए हैं, यानी एमसीक्यू में ही fill in the blanks type के बना दिए हैं थोड़े से, हालांकि होते एमसीक्यू ही हैं। तो कितने हैं वो, 3 क्वेश्चन आपको दिखेंगे fill in the blanks type के। रीजन और असर्शन यानी कि कथन और कारण वाला क्वेश्चन भी पूछा हुआ है, कितने हैं, एक क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। इमेज यानी कि पिक्चर वाला भी आपका एक क्वेश्चन आया हुआ है, तो पिक्चर वाला भी एक क्वेश्चन बता देते हैं। मिलान वाला क्वेश्चन भी आपसे पूछा हुआ है, एक क्वेश्चन आपका मिलान वाला भी पूछा हुआ है। तो टोटल देखो 15 और 3 18, 18 और 1 19, 20, 21, यानी कि टोटल आपके 21 क्वेश्चन इस तरीके से थे। आपको यही समझना है कि किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको उसी तरीके से तैयारी करनी है, ठीक है। ये नहीं कि आप सीधा बस किताब पढ़े जा रहे हो और ऐसे ही तुम्हें पता है नहीं कि कैसा आएगा और बस, ठीक है। हार्ड वर्क तो करना है, स्मार्ट वर्क होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि कैसा पेपर आएगा, उसके हिसाब से आपको तैयारी करनी है, ठीक है। सेक्शन बी की बात करेंगे। सेक्शन बी जो है आपके सामने, इसमें, अ, आपके शॉर्ट क्वेश्चन होंगे जो कि 18 नंबर का है, ठीक है। 3 नंबर का आपका एक क्वेश्चन है और 18 नंबर का आपका ये पूरा सेक्शन बी हो जाएगा। तो देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर 22वां जो है आपको इसमें चॉइस दे रखी है, यानी कि आपके सामने 2 क्वेश्चन दे रखे हैं, इनमें से आपको कोई एक क्वेश्चन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चॉइस भी मिलनी स्टार्ट हो गई है सेकंड, अ, आपके सेक्शन में से। तो देखते हैं इसको। क्वेश्चन है, आप इंग्लिश में देख सकते हैं, हिंदी में देख सकते हैं, इसका सोल्यूशन मैं आपको कराता हूँ। क्वेश्चन ये है कि हड़प्पा में शवादान स्थलों की किन्हीं 3 विशेषताओं का वर्णन करें। देखिए जो, अ, शवादान की जो, अ, इनकी प्रक्रिया थी इसके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या था कि हड़प्पा जो सभ्यता है इसमें कई ऐसे स्थल मिले हैं जहाँ पे शवादान यानी जहाँ पे कब्रें वगैरह पाई गई है। वहाँ पे क्या होता था, जो मृतक होता था यानी जो, अ, लाश होती है, ठीक है, जो शव होता है, उसको गड्ढे में दफनाया जाता है, गर्त में यानी गड्ढे में दफनाया जाता है। कभी-कभी क्या है, शवाधान की जो बनावट है वो एक दूसरे से अलग मिली, यानी जो कब्रें मिली है वो अलग-अलग बनावट की मिली है। कुछ जगह पे तो क्या है कि जो ईंटों की चिनाई भी देखने को मिल, मिलती है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे थोड़ा सा आपको पता लगेगा कि शायद इनका सामाजिक स्तर अलग रहा होगा, इसीलिए इन्होंने अपनी जो कब्रें हैं वो अलग तरीके से बनाई होंगी। कुछ कब्रों में मृदभांड यानी मिट्टी के बर्तन और आभूषण मिले हैं, ठीक है, जो कि संभवतः एक ऐसी मान्यता की ओर संकेत करते हैं जिसके अनुसार इन वस्तुओं का मृत्यु उपरांत प्रयोग किया जाता हो। यानी कि हो सकता है कि हड़प्पा के लोग ऐसा मानते हों कि मौत के बाद यानी मरने के बाद जो कब्र में जो शव दफनाया जाता है, हो सकता है वो मृत्यु के बाद उन वस्तुओं का इस्तेमाल करते हो, ऐसा शायद ये मानते हो, ठीक है, ये कहा जा रहा है। फिर इसके बाद क्या है कि पुरुषों और महिलाओं दोनों के शवाधानों से आभूषण मिले, यानी कि जो पुरुष की कब्र हो या महिला की कब्र हो, दोनों से आभूषण मिले। इससे क्या पता लगता है हमें कि महिला और पुरुष जो थे वो दोनों ही आभूषण पहना करते थे।
और 1980 के दशक के मध्य में हड़प्पा के कब्रिस्तान में उत्खनन हुआ, ठीक है, खुदाई करवाई गई। उसमें एक पुरुष की खोपड़ी के समीप शंख के तीन छल्ले, जैस्पर यानी जो मनके होते हैं, जो मालाओं में होते हैं, और सैकड़ों की संख्या में सूक्ष्म मनके यानी छोटे छोटे मोती टाइप के जो थे, उसका आभूषण मिला है, ठीक है। कहीं कहीं पे जो मृतक होते हैं उनके साथ तांबे का जो दर्पण होता है, जो शीशा होता है, उसको भी साथ में दफना दिया जाता था। तो इन सब चीज़ों से हमें क्या पता लगता है कि जो हड़प्पा के जो लोग थे वो शवाधान के लिए कब्रों का इस्तेमाल किया करते थे। एक तो ये चीज़ पता लगती है। दूसरा हमें क्या पता लगता है कि शायद वो ऐसा मानते थे कि मरने के बाद भी लोगों को सामान की ज़रूरत होती है, इसीलिए उनके साथ कुछ वस्तुएं दफना देते थे, ठीक है। और ऐसा भी माना जाता है कि हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे वो मृतकों के साथ बहुमूल्य वस्तुएं, ठीक है, दफनाने में ज़्यादा विश्वास नहीं करते, यानी ज़्यादा कीमती वस्तुएं नहीं दफनाते थे। तो ये हमें पता लगता है। अब देखिए तीन मार्क्स का क्वेश्चन था, तीन पॉइंट ही आपको लिखने थे, ठीक है। ये आपको मैंने एनसीईआरटी में से इसलिए बताया है ताकि आप एनसीईआरटी में से आंसर ढूंढना सीखें और एनसीईआरटी की लैंग्वेज में इसको समझें। अब चलते हैं क्वेश्चन बाईसवें में मैंने आपको बताया था कि ऑप्शन दे रखे हैं, अगर आपको ये क्वेश्चन आता है तो आप इसे कर दो, मान लो आपको ये क्वेश्चन नहीं आता तो ऑप्शन में आपके सामने ये क्वेश्चन भी दिया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन को समझते हैं। जो हड़प्पा बस्ती थी यहाँ पे विशाल स्नानागार मिला था, ठीक है। और ये जो विशाल स्नानागार है इसकी आपको तीन विशेषताएं बतानी है। तो देखिए ये मान लीजिए ये जो इमेज है ना, मान लीजिए ये विषय विशाल स्नानागार है, इस इमेज को, ठीक है। अब समझेंगे इसको पॉइंट वाइज। तो विशाल स्नानागार जो है वो आंगन में बना एक आयताकार जलाशय होता था, यानी एक आयताकार आपको दिख रहा है जो चारों ओर से गलियारे से घिरा था, यानी इसमें चारों ओर गली होती थी, ठीक है। यहाँ से लोग आ, आ जा सकते हैं, मतलब एक गली टाइप की बनी होती थी चारों तरफ से, जिधर से चाहें उधर से लोग आ जा सकते हैं, इस तरीके से होता था। और जलाशय के तल तक जाने के लिए उसके उत्तर और दक्षिणी भाग में दो सीढ़ियाँ बनी थी, यानी कि उत्तर वाला भाग ये हो गया ऊपर का और दक्षिणी भाग जो हो गया ये हो गया नीचे का। तो यहाँ से लोग नीचे जा सकते थे उसके तल तक जाने के लिए, ठीक है। सीढ़ियाँ यहाँ पे बनी होती थी ऐसे ऐसे करके, तो सीढ़ियों के जरिए वो क्या कर सकते थे, नीचे जा सकते थे। और जलाशय के किनारों पर ईंटों को जमाकर जिप्सम के गारे के प्रयोग से इसको जलबद्ध कर दिया जाता था। और इसके जो देखो इसमें एक सबसे बड़ी बात यह है कि इसके तीन साइड में कमरे बने होते थे, ठीक है। तीन साइड में क्या थे, कमरे बने हुए थे, कक्ष बने होते थे, जिसमें एक में एक बड़ा कुआं था, यानी एक कमरे में एक बड़ा सा कुआं मिला है और जलाशय से जो पानी है वो एक बड़े नाले में जाके बह जाता था, वहाँ से पानी निकल जाता था, ठीक है। और इसके उत्तर में एक गली के दूसरी ओर छोटी सी संरचना भी मिली है जिसमें आठ स्नान घर बनाए हुए हैं और गलियारे के दोनों ओर चार चार स्नान घर बने हुए हैं। तो इस तरीके से कुछ ये विशाल स्नानागार मिला हुआ है। तो यहाँ पे ये दो तीन बातें आपको बतानी थी कि जैसे कि ये आयताकार था, पहले आप ये बता देते। देखो तीन नंबर का है तो आपको तीन ही पॉइंट बताने हैं। आप ये बता सकते हो कि एक आयताकार आकृति होती थी जिसमें उत्तर और दक्षिण में सीढ़ियाँ बनी होती थी, जिसकी वजह जिसके कारण उसमें तल में जा सकते थे। एक पॉइंट आपका ये हो गया। दूसरा ये बता सकते हो कि तीन साइड से कमरों से घिरा होता था, एक में एक बड़ा सा कुआं होता था, ठीक है, और इसका पानी जो है जलाशय का वो बड़े से नाले से निकल जाता था। तीसरा पॉइंट आप यहाँ पे ये बता सकते हो कि ये जो जलाशय मिला है ना, इसका प्रयोग ऐसा माना जाता है कि किसी विशेष प्रकार का जो आनुष्ठानिक स्नान था उसमें किया जाता था, यानी डेली यूज़ वाली चीज़ नहीं है ये, कुछ आनुष्ठानिक स्नान हुआ, यानी कोई मान लो पूजा पाठ है उसके बाद कोई स्नान होता है स्पेशल, उसके लिए यूज़ किया जाता था। तो आपको ये बताना था, ठीक है। इसके बाद देखो ये ऑप्शन वाला हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पे। ये अभिलेख जो होते हैं उसकी साक्ष्यों की कुछ सीमाएं होती हैं, उसी के बारे में आपसे पूछा हुआ है, तो इसको समझते हैं। देखिए जो अभिलेख मिले हैं, और ये क्वेश्चन पेपर में बहुत ज़्यादा आता है, ये हमेशा ये लॉन्ग क्वेश्चन में भी कई बार आता है, तो हो सकता है ये लॉन्ग में आ जाए। लॉन्ग में आ जाए तो आपको आठ, आठ पॉइंट में लिख देना है, तीन नंबर में आता है तो तीन पॉइंट में लिख देना है। तो चलिए समझते हैं, जो हमें अभिलेख मिले हैं उसकी कुछ कमियाँ होती हैं। जैसे कि देखिए क्या कमियाँ हैं कि अक्षरों को हल्के ढंग से उत्कीर्ण किया जाता है जिन्हें पढ़ पाना मुश्किल है, यानी कि कुछ अभिलेख मिले हैं जिसमें अक्षर जो हैं वो इतने हल्के हैं कि उसको पढ़ पाना ही मुश्किल है, तो इसलिए उससे ज़्यादा जानकारी नहीं मिल पा रही, ठीक है। तो एक ये हो जाएगा। दूसरा क्या है कि कभी-कभी अभिलेख क्या होते हैं, नष्ट हो जाते हैं, यानी टूट फूट जाएँ, ख़त्म हो जाएँ, लुप्त हो जाएँ, तो उसकी वजह से भी जानकारी कई बार अधूरी रह जाती है। फिर क्या है, शब्दों के वास्तविक अर्थ का पूर्व से ज्ञान नहीं होता, कुछ किसी विशेष संस्थान, विशेष सॉरी स्थान या समय से संबंधित है। मान लीजिए कुछ शब्द है, उसका एग्जैक्ट उस समय में क्या यूज़ होता था ये नहीं पता लगता, क्या पता वो किसी स्थान के लिए हो या किसी समय से रिलेटेड हो, तो उसके बारे में एग्जैक्ट जानकारी नहीं मिल पाती है, ठीक है। और कई हज़ार अभिलेख मिले हैं, लेकिन सभी का अर्थ जो है या सभी का अर्थ नहीं पता लग पाया, कईयों का अनुवाद नहीं, ट्रांसलेशन नहीं हो पाया, तो ये कुछ कुछ कमियां हैं। फिर क्या है कि अभिलेख जो है वो बड़े और विशेष अवसरों का वर्णन करते हैं, यानी कि अभिलेख जो है वो कुछ राजा से रिलेटेड कुछ घटनाएं या उसकी प्रशंसा या कुछ बड़ी घटना या युद्ध के बारे में जानकारी देना, बड़ी बड़ी चीज़ों को ही अभिलेख बताते हैं। उसमें जो वहाँ के जो लोगों की जो लाइफ थी, जो डेली लाइफ थी, उसके बारे में जानकारी नहीं मिलती, ठीक है। तो ये भी एक पॉइंट है। फिर क्या है कि ज़रूरी नहीं है कि जिसे आज राजनीतिक और आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण मानते हैं उन्हें अभिलेखों में अंकित किया गया हो, अभिलेखों में उसे लिखा गया हो, ये भी ज़रूरी नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा अभिलेख हमेशा उन्हीं व्यक्तियों के विचार व्यक्त करते हैं जो उनको बनवाते थे। जैसे मान लो कोई राजा है, वो अभिलेख लिखवा रहा है, बनवा रहा है, तो उसे राजा के ही विचार पता लगेंगे, ठीक है। तो जनता के बारे में नहीं पता लगता, राजा अपने बारे में कुछ भी लिखवा सकता है, तो इस तरह की चीज़ें हैं। तो आप ये बता सकते हो। इसके बाद देखो रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है, जो सुख दुख की चीज़ें हैं, उसके बारे में जानकारी नहीं मिलती, जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो ये कुछ पॉइंट बनते हैं, ठीक है। आप इनमें से कोई तीन पॉइंट आपको लिखने थे, कोई भी तीन पॉइंट लिख सकते थे आप।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24 की चौदहवीं शताब्दी के दौरान भारत में संचार की अनूठी प्रणाली थी। इब्न बतूता ने इसके बारे में बताया था, तो इसका आपको परीक्षण करना है, ठीक है। तो देखिए इब्न बतूता जब आया तो उसने भारत में यहाँ की जो संचार प्रणाली थी उसको देखा। उसको देखने के बाद वो बहुत हैरान रह गया और उसने संचार प्रणाली के बारे में लिखा। क्या लिखता है देखिए, इब्न बतूता डाक प्रणाली की कार्यकुशलता को देखकर बहुत ही चकित हुआ, यानी बहुत ज़्यादा हैरान हो गया था कि भारत के अंदर इतनी अच्छी डाक प्रणाली हुआ करती थी। फिर आगे क्या लिखता है इब्न बतूता? इब्न बतूता बताता है कि इससे व्यापारियों के लिए न केवल लंबी दूरी तक सूचना भेजना बल्कि उधार प्रेषित करना भी संभव हो पाया है, ठीक है। या मान लो कम सूचना एकदम से मतलब इमरजेंसी में कोई सूचना मिले तो कोई चीज़ भेजनी भी इनके लिए इसकी वजह से आसान हो पाती है। डाक प्रणाली जो है वो इतनी कुशल थी कि जहाँ सिंध से दिल्ली आने में यात्रा करने में 50-50 दिन लग रहे थे, वहाँ पे गुप्तचर जो है वो आसानी से उस खबर को मात्र 5 दिन में आराम से पहुँचा देते थे, ठीक है। तो आप सोचो कि जहाँ 50 दिन का समय लगता है यात्रा करने में, वहाँ गुप्तचर केवल 5 दिन में खबर को पहुँचा देते, तो कितना मतलब कितनी कुशल थी व्यवस्था, तो ये आप बता सकते थे। इसके बाद देखो 3 नंबर का क्वेश्चन है, आगे और भी पॉइंट बताना चाहो तो यहाँ पे और भी पॉइंट है। जैसे कि देखिए इसने वर्णन किया है कि भारत में 2 प्रकार की डाक व्यवस्था होती थी, ठीक है। तो पहली होती थी अश्व डाक व्यवस्था, यानी कि इस, इसको उलुक कहा जाता था। हर 4 मील की दूरी पर स्थापित राजकीय जो घोड़े होते थे इनके द्वारा ये चलती थी अश्व, ठीक है। सेकंड है पैदल डाक व्यवस्था। इसमें हर 3 जो मील है उसके बाद एक अवस्थान होता था, यानी एक रुकने की जगह होती थी जिसको दावा कहा जाता था। तो आप इन दो के बारे में बता सकते हो। इसके बाद देखो लास्ट लाइन पढ़ो कि पैदल डाक व्यवस्था जो है वो अश्व डाक व्यवस्था से ज़्यादा तेज थी और इसका प्रयोग अक्सर खुरासान से जो फल वगैरह होते थे उसको परिवहन कराने के लिए लाया जाता था उन चीज़ों को। तो आप यहाँ से ये 3 पॉइंट लिख सकते थे, ठीक है। पढ़ने के लिए आप पूरा डिटेल में पढ़ लो, लेकिन आपको लिखने केवल 3 ही पॉइंट है क्योंकि 3 नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है विजयनगर वाले चैप्टर से, अमर नायक वाला बहुत पूछा जाता है पेपर में। तो अमर नायक प्रणाली जो है इसकी आपको विशेषताएं बतानी है, इसका विश्लेषण करना है, ठीक है। और ये विजयनगर साम्राज्य में पेश की गई थी ये व्यवस्था थी। तो समझते हैं, अमर नायक जो प्रणाली है ये विजयनगर साम्राज्य की एक प्रमुख राजनीतिक खोज थी और ये ना कुछ कुछ इक्ता प्रणाली से मिलती थी जो कि आपको दिल्ली सल्तनत वगैरह में देखने को मिलती है। इक्ता प्रणाली से मिलती जुलती कुछ थी ये। अमर नायक जो थे वो कौन थे? सैनिक कमांडर होते थे ये, ठीक है। सैनिक कमांडरों को अमर नायक कहा गया है यहाँ पे। ये जो अमर नायक है ये सैनिक कमांडर थे। इनको राय, राय का मतलब यहाँ पे राजा से है, ठीक है। जो विजयनगर के जो शासक होते थे अपने आप को राय कहलाना पसंद करते थे। तो राय जो है इनको प्रशासन के लिए कुछ क्षेत्र दे देते, यानी राजा ने कुछ क्षेत्र दे दिया। किसको दे दिया? अमर नायक को। अब अमर नायक जो है, जो जिस अमर नायक को जौन सा क्षेत्र मिला है उसको उसके अंदर की व्यवस्था ही उसको देखनी होती थी, ठीक है। तो वो क्या करते थे, किसानों से, शिल्पकर्मियों से, व्यापारियों से टैक्स इकट्ठा किया करते थे, यानी भू राजस्व इकट्ठा करते थे। और जो उनको टैक्स मिलता था उसका कुछ हिस्सा, यानी जो मान लो टैक्स उनको मिला है पूरा, उसका एक हिस्सा वो अपने लिए, अपने पर्सनल खर्चे के लिए रख लेते थे, ठीक है। यानी कि राजस्व का कुछ भाग अपने पर्सनल उपयोग के लिए, घोड़े और हाथियों का जो दल है उसके रखरखाव के लिए अपने पास रख लेते थे। और ये दल जो थे ये क्या करते थे, ये अमर नायक जो थे ये विजयनगर शासकों को ज़रूरत पड़ने पर सैनिक शक्ति भी प्रदान करते थे, ठीक है। और जिनकी मदद से उन्होंने पूरे दक्षिणी प्रायद्वीप पे अपना नियंत्रण कर, करा हुआ था। टैक्स का कुछ भाग क्या था, मंदिरों के लिए, सिंचाई के साधनों के लिए भी यूज़ किया जाता था। अमर नायक जो है वो राजा को वर्ष में एक बार भेंट भी दिया करते थे, यानी गिफ्ट वगैरह देते थे और अपनी स्वामी भक्ति प्रकट करते थे। और राजा भी क्या करता था, अपना नियंत्रण दिखाने के लिए इनको ट्रांसफ़र कर सकता था, यानी एक अमर नायक मान लो किसी को ये वाला ए वाला हिस्सा मिला हुआ है शासन के लिए, किसी को बी मिला हुआ है, किसी को सी मिला है, किसी को डी मिला है, तो वो क्या करते थे, ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इस वाले को यहाँ भेज सकते हैं, उस वाले को यहाँ भेज सकते हैं, कहीं भी भेज सकते हैं इस तरीके से, ताकि वो अपना नियंत्रण दर्शाते थे। तो ये जो प्रणाली थी इसको अमर नायक प्रणाली का कहा जाता है और इसमें से हमेशा आपके पेपर में क्वेश्चन पूछते हैं, इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर से काफ़ी ज़्यादा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि आपको बताना है कि बर्दवान की एक नीलामी हो रही थी, उसमें एक अजीब मोड़ आ गया था, ठीक है। सत्रह सौ सत्तानवे में ये एक सार्वजनिक कार्यक्रम था, एक, एक मतलब नीलामी चल रही थी, तब एक अचानक से इसमें ट्विस्ट आ जाता है, तो वो ट्विस्ट आपसे पूछा हुआ है कि बताइए वो कैसे है, क्यों हुआ है। तो देखिए क्या है, होता क्या था कि जो जमींदार होते थे, ठीक है, जमींदार जो होते थे इनको किसानों वगैरह से टैक्स लेना होता था और अंग्रेजों को जमा करना होता था। कई बार क्या होते थे, ये जमींदार जो थे टैक्स जमा नहीं कर पाते थे, जब ये अपनी टैक्स को जमा करने में फेल हो जाते थे, नहीं कर पाते थे, तो ऐसे में जो अंग्रेज़ थे वो इनकी ज़मीन को, इनकी संपत्ति को क्या कर देते थे, नीलाम कर देते थे। तो ये व्यवस्था चल रही थी। तो इसी नीलामी की ये घटना है, इसको समझते हैं। सत्रह सौ सत्तानवे में बर्दवान, यानी आज का जो बर्दवान है, यहाँ पे एक नीलामी चल रही थी। ये एक सार्वजनिक घटना थी, यानी बहुत सारे लोग इसमें आए हुए थे। बर्दवान के राजा जो थे वो क्या अपनी जो भू संपत्ति थी, ठीक है, उसको बेचे जा रहे थे। सन सत्रह सौ तिरानवे में इस्तिमरारी बंदोबस्त लागू हो गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने राजस्व की एक निश्चित राशि बता दी थी और जमींदारों को ये राशि जमा करनी होती थी। अगर वो नहीं जमा कर पाते थे तो उनकी जो, जो संपत्ति होती थी उसको नीलाम कर दिया जाता था। ये प्रथा चल रही थी। तो ऐसे में क्या था, बर्दवान का जो राजा था उस पर भी बहुत ज़्यादा टैक्स के पैसे बकाया थे। ऐसे में क्या था, उसकी भूमि को नीलाम किया जा रहा था। अब यहाँ पे ट्विस्ट क्या आता है ये समझिए। नीलामी में बोली लगाने के लिए बहुत सारे खरीदार आए।
और सबसे ऊंची बोली लगाने वाले को वो बेच दी गई। लेकिन कलेक्टर को जब पता लगा सारी कहानी के बारे में तो उसको एक अजीब पेंच दिखाई दिया, यानी अजीब सा उसे लगा। उसे क्या पता लगा, उसके जानने में ये आया कि उसमें से अनेक खरीदार जो हैं वो राजा के अपने खुद के नौकर थे, यानी राजा के जो राजा की संपत्ति नीलाम करी जा रही है, राजा के नौकर ही उसमें बोली लगा रहे हैं, उसके लोग ही उसमें बोली लगा रहे हैं, वही खरीद रहे हैं, ठीक है। तो नौकर और एजेंट थे, उन्होंने राजा की तरफ से ज़मीन को खरीदा और नीलामी में पंचानवे प्रतिशत से अधिक बिक्री की जो बिक्री जो थी वो फर्जी थी, ठीक है। तो ये, ये ट्विस्ट आ गया था, तो यही आपको यहाँ पे बताना था। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। अब देखिए एक चीज़ और बता दूं कि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जहाँ पे आपके हेडिंग वाले आंसर बनेंगे, आप हेडिंग बनाओगे और उसके आंसर लिख दोगे, पॉइंट में लिख दोगे। लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहाँ पे आपके हेडिंग और पॉइंट नहीं बनेंगे। जैसे ये वाला क्वेश्चन है, ये पूरी स्टोरी की तरह है, तो आपको इसको इसी तरीके से लिखना होगा। इसको बस टुकड़ों में तोड़ के पॉइंट में लिख सकते हो, बाकी स्टोरी ऐसे ही बताई जाएगी जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताई है, ठीक है। आगे देखिए, अब ये क्वेश्चन नंबर सत्ताईस जो है आपका, इसमें आपको ऑप्शन दे रखे हैं। आपको ये, अगर ये नहीं आता तो आप ये कर सकते हैं, इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से पहले के सालों में सिपाहियों के अपने गोरे अफसरों के साथ यानी अंग्रेजों के साथ रिश्ते जो थे वो काफ़ी बदल चुके थे, तो इसके बारे में आपको बताना है। तो देखिए इसको समझिए, ये अच्छा क्वेश्चन है और ये आया हुआ क्वेश्चन है। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से पहले के सालों में सिपाहियों के जो हमारे जो भारतीय सिपाही होते थे और जो गोरे अफसर यानी जो अंग्रेज अफसर होते थे, इनके जो रिश्ते थे वो काफ़ी बदल गए थे। कैसे बदले थे इसे समझिए। शुरू में ऐसा नहीं था। अगर हम बात करें अठारह सौ बीस के दशक की, तो उस समय में अंग्रेज अफसर और जो सिपाही होते हैं इनके साथ दोस्ताना रिश्ते हुआ करते थे, ठीक है। ये मौज मस्ती करते थे और इनके साथ मल्ल युद्ध करा करते थे, तलवारबाजी करते थे, उनके साथ शिकार पे जाते थे, यानी रिलेशन जो था इनका अफसरों का और इन सिपाहियों का काफ़ी अच्छा हुआ करता था। अंग्रेज कई अफसर थे जो हिंदुस्तानी अच्छे से जानते भी थे, बोलते भी थे और हमारी जो संस्कृति थी उससे भी वो वाकिफ़ थे। अफसर की कड़क, ये क्या करते थे, कभी-कभी अफसर की तरह कड़क हो जाते थे तो कई बार अभिभावक की तरह स्नेह भी दिखाते थे, यानी इस तरीके का मिला-जुला रिश्ता होता था। लेकिन अठारह सौ बीस के दशक में था ऐसा, लेकिन अठारह सौ चालीस के दशक में कुछ बदलाव आया। क्या बदलाव आया ये समझना है। अठारह सौ चालीस के दशक में स्थिति बदलने लगी। अफसर जो थे अंग्रेज, ये अपने आप को श्रेष्ठ समझने लगे, इनके अंदर भाव आ गया कि हम श्रेष्ठ हैं, और जो सिपाही हैं, जो भारतीय हैं, वो कम नस्ल के हैं, यानी उनकी नस्ल उनसे नीचे है। वे उनकी भावनाओं की जरा सी भी फिक्र नहीं करते थे, ठीक है। गाली गलौज करने लगे, शारीरिक हिंसा की करने लगे, तो ये सब हुआ। तो सिपाही और अफसरों के बीच में जो रिलेशन पहले दोस्ती वाला होता था वो धीरे धीरे ख़त्म हो चुका था। अब फासला इनके बीच में बढ़ गया था। भरोसे की जगह अब संदेह ने ले ली थी, क्योंकि उस समय में कारतूस की अफवाह बहुत ज़्यादा फैली थी कि कारतूस, तो चिकनाई वाले जो कारतूस, इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक है। तो आप ये बता सकते थे।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में ही आपको बताया था, दो क्वेश्चन दे रखे हैं, यानी ऑप्शन में, तो ऑप्शन में ये क्वेश्चन दे रखा है कि ये गिलास फल एक दिन हमारे मुंह मार आकर गिरेगा, मुंह पे आके गिरेगा। ये कथन किसका है और इस, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए अट्ठारह सौ इक्यावन में गवर्नर जनरल जो थे लॉर्ड डलहौजी, इन्होंने अवध को अवध की जो रियासत थी इसके बारे में ये कहा था। किसने कहा था? तो जो लॉर्ड डलहौजी थे इन्होंने कहा था। ये क्या कहा था कि ये गिलास फल एक दिन हमारे मुंह में आकर गिरेगा। पाँच साल बाद अठारह सौ छप्पन में इस रियासत को औपचारिक रूप से उन्होंने अंग्रेजी जो हिस्सा था उसमें मिला लिया, अवध को यानी अपने अपने क्षेत्र में मिला लिया। रियासत पर कब्जे का ये सिलसिला चलता रहा। अठारह सौ एक से अवध में सहायक संधि जबरन थोप दी गई, ठीक है, जबरन मतलब सहायक संधि इन पे थोपी गई थी। और इस संधि में शर्त थी कि नवाब जो है अब अपनी सेना नहीं रख सकता, सेना को उसको ख़त्म करना होगा। रियासत में अंग्रेजों की जो टुकड़ी है वो तैनात रहेगी और दरबार में मौजूद ब्रिटिश रेजिमेंट की सलाह पे ही काम कर पाएंगे ये। अपनी सैनिक ताकत से वंचित हो जाने के बाद नवाब अपनी रियासत में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए दिनों दिन अंग्रेजों पे निर्भर हो रहा था। और अब विद्रोही मुखिया जो थे, तालुकदार जो थे, उन पे भी उसका कोई नियंत्रण नहीं था। तो ये पूरी की पूरी घटना हुई थी, ठीक है। तो इसी को आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना था। और भी बड़ा है लेकिन आप तीन नंबर में ही है तो ज़्यादा बड़ा आपको आंसर बताना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे देखिए क्वेश्चन हो गए हैं। यहाँ पे हमने एक चीज़ देखी है कि दो क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें आपको चॉइस मिली है, यानी कि आपको ऑप्शन मिल गए हैं, ठीक है। बाकी आपके सिंपल प्लेन क्वेश्चन है, कुछ भी मतलब उसमें घुमाव फिराव नहीं है। तो ये आपका सेक्शन बी जो है यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। अब चलते हैं सेक्शन सी की तरफ। सेक्शन सी जो है इसमें आपके लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन कितने नंबर वाले? आठ नंबर वाले, मेन आठ नंबर के आपके तीन क्वेश्चन है और चौबीस नंबर का ये आपका सेक्शन सी होने वाला है, ठीक है। तो इसमें क्या है आपको, इसमें इसकी सेक्शन सी की खास बात क्या है, आपको तीन क्वेश्चन है ना, और हर क्वेश्चन में आपको एक चॉइस मिल जाएगी, यानी टोटल छः क्वेश्चन हो गए और छः में से आपको करने तीन है, यानी कि हर हर एक क्वेश्चन में आपको एक चॉइस मिलेगी। तो अगर आपको एक क्वेश्चन नहीं आता तो दूसरा कर सकते हो, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, इसमें कहा जा रहा है कि प्रारंभिक समाज में सामाजिक जो प्रथा होती थी उसके मानदंड का अध्ययन करने के लिए महाभारत जो है वो इतिहासकारों के लिए एक उपलब्ध एक अमूल्य स्रोत है। इस कथन के बारे में आपको बताना है। तो यस बिल्कुल, क्योंकि महाभारत जो है वो प्रारंभिक समाज के बारे में विस्तार से जानकारी देता है। प्रारंभिक समाज में जो घटनाएं घटती थी, जो राजा होते थे, जो व्यवस्था होती थी, जैसे जाति व्यवस्था हो गई या जो भी व्यवस्था थी, उसके बारे में महाभारत से विस्तार से जानकारी मिल जाती है, ठीक है। तो महाभारत जो एक गतिशील महाकाव्य, गतिशील महाकाव्य का मतलब है ये एक गतिशील ग्रंथ है जो कि कई मतलब ये ऐसा कहा जाता है कि हजारों साल तक इसको रचा गया था, लिखते गए लिखते गए इस तरीके से, ठीक है, यानी लंबे समय तक इसको लिखा गया, इसलिए गतिशील है। और इसका बहुत सारी भाषाओं में ट्रांसलेशन हुआ, यानी अनुवाद हुआ, इसलिए भी इसको गतिशील कहा जाता है, ठीक है। तो महाभारत जो एक गतिशील ग्रंथ है, इसमें जंगल, महल, बस्तियाँ, युद्ध, इन सब चीज़ों के बारे में हमें विस्तार से जानकारी मिलती है। इसका विकास जो है इसकी भाषा से बाधित नहीं हुआ, यानी कि किसी एक भाषा में टिका नहीं, रुका नहीं। दक्षिण में जाओगे तो तमिल में भी आपको महाभारत मिलेगी, अलग अलग जगह पे जाओगे तो अलग अलग भाषाओं में महाभारत आपको रचित मिल जाती है, ठीक है। इसका ट्रांसलेशन भी अलग अलग भाषाओं में आपको देखने को मिलेगा। सदियों से ये दुनिया की कई भाषाओं में इसको लिखा जाता रहा है और ये लोगों के समुदायों के बीच में जो संवाद थे उसको दर्शाता है। और इसमें जैसे पांडव और कौरव के बीच में जो युद्ध थी, जो ज़मीन को लेकर, उसके बारे में विस्तार से जानकारी मिलती है। बंधु बांधव के बारे में जानकारी मिलती है, विवाह के नियम के बारे में जानकारी मिलती है, सामाजिक नियमों के बारे में जानकारी मिलती है, जो संपत्ति, जो पितृसत्तात्मक समाज था उसके बारे में जानकारी मिलती है, संपत्ति कैसे पिता के बाद पुत्रों में बांटी जाती है उसके बारे में जानकारी मिलती है। तो बहुत मतलब उस समय के समाज के बारे में जानकारी अच्छे से मिल जाती है। इसमें विभिन्न क्षेत्रों में उत्पन्न हुई कहानियाँ जो थी उसको शामिल किया गया है। महाकाव्य की मुख्य कहानी को अक्सर अलग-अलग तरीकों से इसमें दोहराया गया है और इसमें कई सारे प्रसंग है, चित्र, मूर्तियाँ, ये सब चित्रित किया गया है। तो विस्तार से हमें जानकारी मिलती है। तो आप ये सारे पॉइंट बता सकते थे। इनको थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करना है आपको, क्योंकि देखिए आठ नंबर का क्वेश्चन है तो आपको इतने कम शब्दों में नहीं लिखना है। यहाँ तो मैं आपको केवल हिंट दे रहा हूँ और ये आपकी जो, जो आंसर की दे रखी है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो आप इसे और एक्सप्लेन करेंगे पेपर में। अब इसके बाद ही इसी, इसी क्वेश्चन के ऑप्शन में क्वेश्चन दे रखा है कि महाभारत के पार्ट पर इतिहासकारों द्वारा जो विश्लेषित तत्व है उसका आपको बताना है उसके बारे में, ठीक है। तो देखिए इतिहासकार जो होते हैं ना, वो किसी भी ग्रंथ के का विश्लेषण जब करते हैं तो वो कुछ आ, ऐसे तत्व होते हैं जिस पे वो बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। जैसे कि देखिए सबसे पहले वो ध्यान देंगे कि आ, जो ग्रंथ है वो किस भाषा में लिखा गया है, जैसे पाली में लिखा गया है, प्राकृत में लिखा गया है, तमिल में लिखा गया है, या फिर जो जो संस्कृत बोली जाती थी, जो विशिष्ट रूप से पुरोहितों के द्वारा बोली जाती थी या खास वर्ग के द्वारा बोली जाती थी, या उस भाग में, उस भाषा में लिखा गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या देखा जाएगा, किसी भी जो विश्लेषण किया जा रहा है ग्रंथ का, उसकी भाषा, भाषा में ये देखा जाएगा कि वो जो आम लोगों की भाषा है उसमें लिखा गया है या जो खास वर्ग की भाषा है उसमें लिखा गया है, ठीक है। तो पहले तो ये देखा जाएगा। दूसरे नंबर पे देखो, फिर ये देखा जाता है कि ग्रंथ जो है वो किस टाइप का है, यानी उसमें क्या उसमें मंत्र हैं, ठीक है, या फिर उसमें कथाएँ यानी कि कहानियाँ हैं, क्या उसको पढ़ा जा सकता है, लिखा सुना जा सकता है, या केवल मंत्र की तरह उसको पढ़ा जा सकता है, ठीक है। इन सब चीज़ों के बारे में वो जानकारी लेते हैं। तो ये दूसरा पॉइंट हो जाएगा। जो लेखक हैं इतिहासकार जो है वो लेखक के बारे में भी जानकारी लेते हैं, ठीक है। पहला पॉइंट आपका भाषा हो गया, दूसरा ग्रंथ का टाइप हो गया, तीसरा क्या हो गया, लेखक हो गया, यानी कि उसको लिखने वाला कौन था और उसका जो दृष्टिकोण है, उसका जो विचार है, उसने उसको ग्रंथ रूप दिया होता है, तो इसलिए उसको देखा जाता है। ऑडियंस को भी ध्यान देते हैं कि जो श्रोता हैं, जो मतलब उसको पढ़ने वाले हैं, वो कौन है, किसके लिए लिखा जा रहा है, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है, क्योंकि जब भी कोई ग्रंथ लिखा जाता है तो वो ऑडियंस को ध्यान में रखा रख के ही लिखा जाता है, ठीक है। फिर रचना काल का देखा जाता है कि कौन से काल की रचना है, रचना भूमि कहाँ पे उसको लिखा गया है, किसके द्वारा लिखा गया है, तब जाके इतिहास का पुनर्निर्माण होता है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे बताना था, ये सारे पॉइंट आपको बताने थे। तो ये है तो पैराग्राफ में, पर इसको आप तोड़ के पॉइंट में लिख सकते हो। क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि उन सबूतों की जांच करो जो बताते हैं कि मुगल राजकोषीय प्रणाली जो है भू राजस्व उसमें सबसे महत्वपूर्ण था। देखिए मुगलों का जो व्यवस्था चल रही थी ना, वो पूरी की पूरी भू राजस्व पे ही टिकी थी, क्योंकि ज़मीन से मिलने वाला जो राजस्व था, जो टैक्स था, वो ही इनकी आर्थिक बुनियाद थी, इसी के दम पे चल रहा था सब कुछ, ठीक है। इसी कारण कृषि उत्पादन पर नियंत्रण रखने के लिए, ठीक है, तेजी से फैलते साम्राज्य के तमाम इलाकों में राजस्व आकलन कैसे करना है, वसूली के लिए ज़रूरी था कि राजस्व एक प्रश-, एक राज्य का एक प्रशासनिक तंत्र खड़ा हो। यानी कि आप यहाँ पे ये समझिए कि जो मुगलों का जो राजस्व में जो सबसे महत्वपूर्ण था वो था भू राजस्व, ज़मीन से मिलने वाला टैक्स। ये क्या था, धीरे धीरे अपने साम्राज्य को बढ़ाते जा रहे थे। अब साम्राज्य बढ़ा रहे थे तो ऐसे में टैक्स, टैक्स भी बढ़ेगा, तो टैक्स को कलेक्ट करने के लिए एक पूरा प्रशासनिक तंत्र, पूरा अधिकारियों का तंत्र, पूरा एक डिपार्टमेंट बनाना था। दीवान, दीवान जो है वो द-, दीवान के दफ्तर पर पूरे राज्य की जो वित्तीय व्यवस्था होती थी उसके देख रेख की जिम्मेदारी होती थी, ठीक है। दीवान का पूरा एक डिपार्टमेंट हो गया है जिसमें ये टैक्स या वित्तीय व्यवस्था उसकी देखरेख होगी। इस तंत्र में दीवान शामिल था और इस तरह हिसाब रखने वाले राजस्व अधिकारी खेती की दुनिया में दाखिल हो गए और कृषि संबंधों को शक्ल देने में निर्णायक हो गए, क्योंकि ये जो हिसाब रखने वाले लोग थे ये देखने लगे कि कितनी खेती लायक ज़मीन है, कहाँ से कितना टैक्स मिल सकता है, किस किसान से कितना टैक्स मिल सकता है, कौन सी भूमि उपजाऊ है, कौन सी भूमि उपजाऊ नहीं है, यानी ये इसमें भी दाखिल हो चुके थे। लोगों को कर का बोझ यानी जो टैक्स का बोझ था वो निर्धारित करने से पहले मुगल राज्य ने ज़मीन और उस पर होने वाले उत्पादन के बारे में सूचनाएं इकट्ठे करने की कोशिश की, ठीक है। यानी लोगों पे टैक्स लगाने से पहले ये जानकारी लेने की कोशिश की मुगलों ने कि कौन सी ज़मीन से कितना टैक्स लिया जा सकता है, ठीक है। इसके बाद देखो भू राजस्व के इंतजाम के दो चरण होते थे, पहला था आ, कर निर्धारण करना, दूसरा था उसको वसूल करना, यानी एक को जमा कहा जाता था और एक को हासिल कहा जाता था, ठीक है। अमील गुजार या राजस्व वसूली करने वाले कामों की सूची में अकबर ने हुक्म दिया था कि जहां उसे कोशिश करनी चाहिए खेतिहर नगद भुगतान करे, यानी अकबर ने ये आदेश दिया था कि जो भुगतान है वो नगद में लो, कोशिश ये करो कि नगद में जितना मिले उतना बेहतर है। अगर नगद में नहीं मिलता तो ऑप्शन फसल वाला दो कि भाई फसल भी दे सकते हो, अगर नगद नहीं है तुम्हारे पास तो फसल दे दो, लेकिन ज़्यादातर उनका प्रेफरेंस होता था कि नगद में ही टैक्स मिले तो ज़्यादा सही है।
राजस्व निर्धारित करते समय राज्य अपना हिस्सा ज़्यादा से ज़्यादा रखने की कोशिश करता था, क्योंकि राज्य जितना ज़्यादा, राज्य का मतलब यहाँ पे सत्ता से है, यानी जो शासक होते थे वो चाहते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स उनको मिले, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा। और कई बार क्या होता था कि जितना उन्होंने सोचा होता था ना उतनी वसूली हो नहीं पाती थी। हर प्रांत में जुती हुई ज़मीन होती थी और जोतने लायक ज़मीन, दोनों की नपाई की गई। अकबर के शासनकाल में अबुल फजल ने आइन में एक ज़मीन के सभी आंकड़ों को संकलित करा, यानी अबुल फजल ने जो आइन अकबरी लिखी हुई है उसमें ज़मीन के आंकड़ों के बारे में, नपाई के बारे में, टैक्स के सिस्टम के बारे में विस्तार से लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे बताना था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, इसी के ऑप्शन में ही है ये कि मुगल कृषि समाज में जमींदारों की स्थिति का परीक्षण करें। ये मैं आपको बता दूं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को ना आप रट लो बिल्कुल। ये क्वेश्चन इस चैप्टर से इतना ज़्यादा पूछा जाता है कि इसके आप लगा लो 99% चांस है कि आपके पेपर में आएगा ही आएगा, तो इसको रट लेना बिल्कुल। अब देखो मैं समझाता हूँ जमींदारों के बारे में। तो देखिए जमींदार एक ऐसा वर्ग था जिसकी कमाई तो खेती से आती थी, लेकिन ये कृषि उत्पादन में सीधे हिस्सेदारी नहीं करते थे, समझे। यानी ये खेती से कमा रहे हैं लेकिन ये खेती नहीं कर रहे हैं। इनके पास क्या होती थी, बहुत सारी ज़मीन होती थी, बहुत बड़ी ज़मीनों के मालिक होते थे, इसीलिए इनको ज़मींदार कहा जाता है। और ग्रामीण समाज में इनकी ऊंची हैसियत होती, क्योंकि गांव में जिसकी ज़मीन सबसे ज़्यादा होती है उसकी हैसियत सबसे ऊंची होती है, आपको पता होगा ये। तो इनकी ऊंची हैसियत होती थी, इनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन होती थी, इसीलिए इनको कुछ आर्थिक सुविधाएँ भी मिल जाती थी। इनकी हैसियत इसलिए भी ज़्यादा बड़ी होती थी क्योंकि इनकी जाति, इनकी जाति भी मतलब उच्च जाति मानी जाती थी, ठीक है। ये भी एक रीज़न हो जाएगा, यानी इनके पास पैसा है, धन है, इसलिए भी ऊंचे हैं, इनकी जाति भी ऊंची है, ये भी एक रीज़न हो जाएगा। फिर क्या है कि ये लोग राज्य को कुछ खास किस्म की सेवाएं देते थे, यानी ये राज्य मतलब सत्ता, ये सीधा सत्ता से जुड़े होते थे, उनके लिए काम करते थे, इसलिए भी इनकी जो हैसियत है वो ज़्यादा होती थी, ठीक है। जमींदारों की समृद्धि की वजह थी इनकी विस्तृत व्यक्तिगत ज़मीन, इनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन होती थी, इस पे इनकी मिल्कियत होती थी, यानी ये इनकी संपत्ति होती थी, इस पे इनका पूरा अधिकार होता था। ये चाहें तो अपनी ज़मीन को खेती की तरह यूज़ कर सकते हैं निजी इस्तेमाल में, या चाहें तो दिहाड़ी पे दे के काम करा सकते हैं मज़दूरों से, या फिर चाहें तो किसी के नाम कर सकते हैं, या बेच सकते हैं, गिरवी कर सकते हैं, सब कुछ मतलब पूरा इनकी संपत्ति है, पूरा इनका अधिकार होता था। ये राज्य की ओर से कर वसूलने का भी काम करते थे, टैक्स वसूला करते थे, ठीक है। और इनके पास अपने किले होते थे, इनके पास घुड़सवार होते थे, तोपखाने होते थे, सिपाही होते थे। तो इस तरीके से आप कह सकते हो कि जमींदारों की हैसियत जो है वो काफ़ी बड़ी होती थी गाँव के अंदर। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर तीस। क्वेश्चन नंबर तीस में पूछा जा रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन वास्तव में एक जन आंदोलन था, इसके बारे में आपको बताना है। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी पूछा जाता है आपसे, भारत छोड़ो आंदोलन वाला। तो देखिए हुआ क्या था कि क्रिप्स मिशन जो था वो फेल हो गया था। उसके बाद गांधी जी ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ तीसरा बड़ा आंदोलन छेड़ दिया था, जिसको अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन कहा जाता है, यानी कि क्विट इंडिया मूवमेंट कहा जाता है इसको।
और जब ये आंदोलन हुआ तो गांधी जी को तुरंत गिरफ्तार कर लिया गया। देश भर के, ये गांधी तो गिरफ्तार हो गए थे, लेकिन देश भर के जो युवा कार्यकर्ता थे उन्होंने हड़ताल शुरू कर दी, तोड़फोड़ होने लगी और आंदोलन चलने लगा। जो जयप्रकाश नारायण थे, जो समाजवादी नेता थे, वो अंडरग्राउंड होके यानी छुपकर भी इस आंदोलन में सक्रिय थे। और इस तरीके से आंदोलन जो था ये पूरे देश में फैल रहा था। और ये जो आंदोलन था ये सही मायने में एक जन आंदोलन था। जन आंदोलन क्यों कहेंगे इसे? क्योंकि लाखों की संख्या में जो हिंदुस्तानी लोग थे वो इसमें जुड़ गए थे। युवा, ठीक है, बड़ी संख्या में इसमें आ रहे थे। सबने कॉलेज जाना छोड़ दिया, जेल जेल की तरफ जाने लगे। जेल भरो अभियान चला था तो भाई सबने बोल दिया कि हमें भी जेल में डाल दो। और जिस दौरान कांग्रेस के नेता जेल में थे उसी समय जिन्ना और मुस्लिम लीग जो थे ये भी इनके साथी जो थे ये अपना प्रभाव अपने क्षेत्र में फैलाने लगे। और 1944 में जब विश्व युद्ध जो था जब ये ख़त्म हो गया था तो गांधी जी को रिहा कर दिया गया था। तो इस तरीके से ये जो आंदोलन चला था ये जन आंदोलन था, ठीक है। जन आंदोलन क्यों? क्योंकि लाखों की संख्या में जो भारतीय थे इसमें जुड़ गए थे। गांधी जी के जेल जाने के बाद भी आंदोलन चलता रहा। इसमें स्टूडेंट भी जुड़ गए थे, महिलाएं भी जुड़ गई थी, किसान, हर वर्ग से लोग आ रहे थे, इसीलिए इसको जन आंदोलन कहा जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर तीस, इसके ऑप्शन में एक और क्वेश्चन दिया हुआ है। ऑप्शन में ये दिया हुआ है कि गांधी जी के राजनीतिक सफ़र और राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास के पुनर्निर्माण को सूत्रबद्ध करने वाले विभिन्न प्रकार के जो स्रोत हैं उसके बारे में आपको बताना है। गांधी जी और उनका जो राजनीतिक सफ़र था, उनका जो राष्ट्रीय आंदोलन था, इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी कैसे मिलती है आपको ये बताना है। तो देखिए बहुत सारे पॉइंट बताए हैं, इसमें केवल आपको आठ पॉइंट अच्छे से चुन के एक्सप्लेन करना है। देखिए जो सार्वजनिक स्वर हो गया या जो निजी लेखन होते थे, ये इससे गांधी जी के बारे में जानकारी मिलती है। फिर गांधी जी और उनके जो समकालीन थे, उनके समय के जो भी रहे होंगे राजनीतिक, उनकी भूमिका या जो उनके भाषण होते थे उससे जानकारी मिल जाती है। आत्मकथाएं, क्योंकि आत्मकथाओं के आत्मकथाओं में भी जिक्र होता है इनके बारे में, तो आत्मकथाओं से जानकारी मिल जाती है डिटेल में। और सरकार जो जो रिपोर्ट या जो भी पत्रिकाएं प्रकाशित करती थी उसमें भी गांधी जी के बारे में छपता रहता था, ठीक है। तो इसके बारे में यहाँ पे एक और पॉइंट आ जाएगा, विदेशी अखबार, क्योंकि जो विदेशी न्यूज़पेपर थे वो भी बहुत ज़्यादा इनको छापते थे गांधी जी के बारे में, तो वहाँ से भी हमें जानकारी मिल जाती है। फिर पुलिसकर्मी या जो अधिकारी थे इनके द्वारा जो रिकॉर्ड था, क्योंकि कई बार जेल गए, कई बार आंदोलन हुए, ठीक है, तो उसमें भी सरकारी रिकॉर्ड में भी है, तो उससे भी पता लगता है। फिर जो समाचार पत्र हैं जो देश के यानी भारतीय समाचार पत्र हैं उससे जानकारी मिलती है। फिर गृह मंत्रालय जो था उसके द्वारा जो रिपोर्ट या जो रिकॉर्ड तैयार किया जाता था उससे जानकारी मिलेगी। फिर जो आम लोग थे, जो भारतीय लोग थे, जो गांधी जी के कहने पे आंदोलन में शामिल हो जाते थे या जो उनको सपोर्ट करते थे, ठीक है, उन उन लोगों से जानकारी मिल जाती है। और गांधी की तस्वीरों से पता चलता है कि लोग उन्हें किस तरीके से देखते थे, और जो विभिन्न प्रांतीय रिपोर्ट होती थी उससे पता लगेगा। तो ये बहुत सारे सोर्स हैं, इनसे हमें पता लग जाता है, ठीक है। तो ये सब आपको बताना था। तो यहाँ पे अपना जो सेक्शन सी था ये ख़त्म हो जाता है। सेक्शन सी में आपने क्या देखा कि आठ नंबर के क्वेश्चन है और हर क्वेश्चन में आपको चॉइस मिल रही है, तो ये आपके लिए एक अच्छी बात है। अब चलते हैं हम सेक्शन डी की तरफ जो कि बारह नंबर का है।
सेक्शन डी के अंदर आपके ना तीन पैसेज मिलेंगे, ठीक है। इन पैसेज को आपको पढ़ना है, इसमें कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं और इसके आंसर करने हैं। देखिए इनके आंसर आपको पैसेज के अंदर नहीं मिल पाएंगे, ध्यान रखना कि आप ये सोचो कि आपको ये जो क्वेश्चन पूछे हुए हैं ये सारे के सारे आंसर आपको पैसेज के अंदर मिल जाएंगे, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। तो आपको इसको चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको समझ में आएगा। देखिए ये पहला पैसेज है, इंग्लिश में आपको दिया हुआ है, मैं आपको हिंदी में बता रहा हूँ कि कहाँ से आ रहा है। तो ये बुद्ध वाला जो चैप्टर था, चैप्टर फोर आपका पहली बुक का, इसमें से पूछा हुआ है और आप एनसीईआरटी के अंदर जाओगे तो आपको ये मिल जाएगा बॉक्स, आप वहाँ से देख सकते हो। क्वेश्चन को मैंने हिंदी में ट्रांसलेट कर दिया है, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। आपको एक क्वेश्चन का आंसर बता देता हूँ, बाकी आप दो क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करके देखना, आपको पता लगेगा। उस व्यक्ति की पहचान करो जिसने राजा को संसार त्यागने को प्रेरित किया, रानी कमलावती, ठीक है। अब आप ध्यान से पढ़ना, इसमें शायद आपको आंसर ना मिले, तो आंसर कहाँ मिलेगा आपको एनसीईआरटी को बहुत अच्छे से पढ़ोगे तब आपको पता लगेगा इसका आंसर क्या है। नेक्स्ट आपका, हे राजा केवल धम्म और कुछ भी तुम्हें नहीं बचाएगा। धम्म शब्द क्या का क्या अर्थ है और इसके बारे में बताना है। तो धम्म जो शब्द है इसका यहाँ पे तात्पर्य सत्य से है, जो किसी को बचा सकता है, ठीक है। और शिष्य महावीर के उपदेशों का यहाँ पे पालन कर रहे हैं। नेक्स्ट आपका कि किस संदर्भ के अंतर्गत निम्नलिखित कथन यानी उनकी उड़ान में पक्षियों की तरह अनियंत्रित, ठीक है, ये दिया हुआ है। इसके बाद महावीर के शिष्य ने बताया था, इस तरीके से कुछ क्वेश्चन था। तो देखिए इसमें सांसारिक सुखों को त्याग दिया है, यानी कि जिसने सांसारिक सुखों को त्याग दिया वह हवा की तरह बहेगा और ठीक है पक्षी की तरह उड़ेगा, उसे किसी बात की कोई चिंता नहीं रहेगी। तो ये बातें यहाँ पे आपको बतानी थी। इसी तरीके से आपके सामने एक ये पैसेज दिया हुआ है, इसको हिंदी में ये देखिए कहाँ पे से आया हुआ है, ये आपकी सेकंड बुक से आया हुआ है, वो जो सूफी संत वाला चैप्टर है इसमें से आया हुआ है। इसको आप ध्यान से पढ़ना और इसके बाद ये जो क्वेश्चन दिए हुए हैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करना। इसमें से आपको आंसर नहीं मिलेगा तो आपको क्या करना है, एनसीईआरटी को ध्यान से पढ़ना है, वहाँ से करने की कोशिश करना है, ठीक है। इसके बाद देखो तीसरा पैसेज है जो कि आपकी बुक थ्री से यानी थर्ड बुक से आएगा और ये आपका जो लास्ट चैप्टर है इसमें से पूछा हुआ है। ये मैंने आपको ये बॉक्स दे दिया है और इसके कुछ क्वेश्चन है, इन क्वेश्चन को आप आराम से पढ़ सकते हो। जैसे कि देखिए उन, उन्होंने अपने पीछे एक विरासत छोड़ी है, इस कथन में वे वे की बात कर रहे हैं, वे कहा गया है, किसके लिए कहा गया है, यह अंग्रेजों के लिए कहा गया है, ठीक है। और उन्होंने विरासत छोड़ दी है, क्या इसे हम बाहर, इससे हमें बाहर निकलना है या नहीं, इस कथन पे निष्कर्ष निकाले। देखिए इसमें यह बताया गया था कि अंग्रेजों ने क्या करा, भारतीयों को लड़ाने के लिए फूट डालो शासन करो की नीति अपनाई और हम आज भी लड़ ही रहे हैं, ठीक है। ये बहस चल रही थी उसके ऊपर है। तो हमें क्या करना है, हमें क्या उस चीज़ को छोड़ना है या नहीं छोड़ना, मतलब ये जो अंग्रेजों ने हम फूट डाल के चले गए उसको ख़त्म करना है या नहीं करना, इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देखो, सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा अंतिम संदेश जो था उसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। तो अंतिम संदेश क्या था, तो अंतिम संदेश ये था कि जो वल्लभ भाई पटेल थे उन्होंने कहा था कि अंग्रेज़ तो चले गए हैं और हमें अंग्रेज़ों वाली जो लेजेसी थी उसको छोड़ना पड़ेगा, ठीक है, उनके विचारों को छोड़ना पड़ेगा, ये बातें थी। तो यहाँ पे हमारा ये सेक्शन डी भी आपका ख़त्म हो जाता है। सेक्शन ई जो है इसमें आपका पाँच नंबर का मैप दिया हुआ है, ठीक है। मैप में आपके सामने कुछ क्वेश्चन पूछे हुए हैं, इसको समझते हैं। आंसर आपके सामने आंसर वाला मैप लगा दिया मैंने। क्वेश्चन ये है कि कालीबंगन हड़प्पन साइट, अच्छा आपको यहाँ पे पॉइंट दे रखे थे मैप में, आपको ये पता करना था। तो देखिए राजस्थान में जो कालीबंगन था, ठीक है, यहाँ पे देखिए सॉरी, राजस्थान में जो कालीबंगन था ये आपको पूछा हुआ था। और आगरा के बारे में पूछा हुआ है, तो आगरा जो है यूपी में, ये पॉइंट आपको दिया हुआ था। और सांची जहाँ पे बुद्धिस्ट साइट है, सांची का जो स्तूप था ये मध्य प्रदेश में हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और अजंता जो कि आपका यहाँ पे नीचे महाराष्ट्र साइड में देखोगे आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो ये आपसे पूछे हुए थे, तो ये आपका मैप हो जाएगा। तो मैप जो है आपका पाँच नंबर का आएगा। आप मैप की ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई हुई है, उसमें से बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आते। ये जितने भी क्वेश्चन हैं लिमिटेड क्वेश्चन है, ये मैंने सारे आपको करा रखे हैं। तो मैप की वीडियो भी आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके जरूर देख लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।